मैं आज हस्टॉल पर तो नहीं जा पाया लेकिन जीतने भी स्टॉल्स मैंने देखे वो बहुत ही प्रभावित करने वाले थे देश में इस सब हो रहा है देखते हैं तो और आनद हो जाता है मैंने तो कभी गाड़ी खरी दी नहीं है इसलिए मुझे कोई अनुख हो नहीं है मैंने कभी साइकल भी देखे दी है मेरी दूसरी टम्मे मैं देख रहा हूं कि खासी मातर में प्रगति हो रही है और मुझे विश्वास है कि तीसरी टम्मे कि यह समध्दार को इशारा काफी मता है मैं आज हस्टॉल पर तो नहीं जा पाया लेकिन जीतने भी स्टॉल्स मैंने देखे वो बहुत ही प्रभावित करने वाले थे हमारे देश में इस सब हो रहा है देखते हैं तो और आनद हो जाता है मैंने तो कभी गाड़ी खरिदी नहीं इसलिए मुझे कोई अनुभ हो नहीं है कि मैंने कभी साइकल भी देखे दी है मैं दिली के लोगों को भी कहूंगा कि इस एक्ष्पो को आकर जुरूर देखे हैं यह आयोजन मोबिलिटी कॉमिनिटिव और पूरी सप्लाइचेन को एक मंच पे लाया है मैं आप सभी का भारत मोबिलिटी ग्लोबल एक्सपो में अभिनंदन करता हूं और आप सब को बहुत-बहुत शुक्वामनाई देता हूं कि शायद आप मेंसे कुछ लोगों को स्मरण होगा कि जो मैं मेरी पहली टम थी उस समय मैंने एक ग्लोबल नेवल की मोबिलिटी कांफरस्स प्लान की थी और उस समय की चीज़ें अगर आप निकाल के देखोगे तो बैटरी पर हमारा का फोकस क्यों होना चाहिए कि एलेक्टिक वेहिकल की तरफ हमें कैसे जल्दी जाना चाहिए इन सारे विश्यों पर बहुत दिस्तार से वो समीट हुआ था ग्लोबल एक्सपर्स आये थे और आज मेरी दूसरी टम में देख रहा हूं कि खासी मातर में प्रगति हो रही है और मुझे विश्वास है कि तीसरी टम में चलिए समध्दार को इशारा काफी रहता है और आप लोग तो मोबिलेटी की दुनिया है तो यह इसारा देश में जल्दी से पहुचेगा साथिवा आज का भारत 2047 तक विश्षीत भारत बनाने के लक्ष को लेकर आगे बढ़ रहा है इस लक्षी प्राप्ति में मोबिलीटी सेक्टर एक बहुत बड़ी भूमी का अधा करने वाला है और मैंने लाल के लिए से कहा था मैं आज दुबारा उसका पुनस्मन करा रहा हूँ उसमें मेरा एक विजन भी था मेरा विश्वास भी था और विश्वास मेरा अपना नहीं था 140 कर उर्देश वास्चों का सामर्थ के कारण वो विश्वास शब्दों में प्रगट हुआ था और उस दिन मैंने कहा ता लाल के लिए से यही समय है सही समय है यह मंत्र आपके सेक्टर पर बिलकुल फिट बैड़ता है एक प्रकार से इंडिया इस अन दे मुव और इस मुविंग फास्ट भारत के मोबिलिटी सेक्टर के लिए एक तरह से गोल्डन पिरियड का प्रारम है आज भारत की अर्थववस्ता का तेजी से विस्तार हो रहा है और जैसा मैंने पहले का हमारी सरकार की तीसरे टम्ब है भारत का दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थववस्ता बनना ताय है है हमारी सरकार के प्रयासों से पिछले दस वरस्वा में करीब पचीस करोड लोक गरीबी से बाहर निकले हैं और जब वो गरीबी से बाहर निकलता है तब उसके सपनों में पहली पांच चीजों में क्या होता है एक आप होते हैं चाहे वो साइकल खरीदे का चाहेगा चाहेगा चाहे स्कूटी खरिदना चाहेगा चाहे स्कूटर और हो सके दो फोर विलर उसका पहला ध्यान आपी पर जाने वाला है और पचीश करोड़ लोग गरीबी से भाहर आए हैं आज भारत में बड़ी संख्या में हैं नियो मिडल क्लास बड़ा है जिसकी अपनी आशा है अपनी आकांच चाह हैं शायद एस्पिरेशन का लेवल उस सोसाइटी में होता है उस एकोनोमिकल स्टार्टर में होता है वो शायद दी कहीं और होता है जैसे व्यक्ति के जीवन में चौदा से बिस साल का कालखन जैसे एक प्रकार से अलग ही होता है वैसा इनके जीवन में होता है और इसको अगर हम एड्रेस करते हैं तब कलपना कर सकते हैं हम कहां से कहां पहुँच सकते जी ये नियो मिडल क्लास उसके एश्पिरेशन्स और दूसरी दावाए भारत में मिडल क्लास का दाइरा भी बहुत तेजी से बढ़ रहा है मिडल क्लास के इंकम भी बढ़ रही है ये साहरे फेक्टर्स भारत के मोबिलिटी सेक्टर को नई उच्चाई देने वाले हैं बढ़ती हुई अर्थववस्ता और बढ़ती हुई आई के बीश बढ़ते हुए कुछ आंकड़े आपके सेक्टर का होसला बढ़ाने वाले हैं मोदी नहीं यह आंकड़े